अगर आप Mutton Curry खाने के शौकीन हैं और आपको बनाना नहीं आता तो अब आ जाएगा। तो चलिए रेसिपी की ओर बढ़ते हैं, फटाफट से बनाते हैं Mutton Curry की रेसिपी। तो सबसे पहले हमें कुकर लेना और कुकर में डालेंगे 50 ग्राम Mustard oil और इसके बाद हमने mutton साफ करके ले लिया है हाफ के जी और इसके बाद ऑयल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए उसमें डालेंगे खड़े garam masala, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची और इसके बाद हमने 250 ग्राम प्याज काट के बारीक ले लिया है। ऑयल हमारा बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे हम प्याज ऐड कर लेंगे अपने और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। बस प्याज हमारा भुन रहा है, तब तक हमें मसाले तैयार कर लेने चाहिए। तो मसाले के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक छोटी चम्मच जीरा और यहाँ पे छोटे चम्मच मैंने काली मिर्च ली है, लहसुन एक पूरा लिया है और एक पिंच मैंने अदरक लिया है। और हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने दो हरी मिर्च ली है और दो लाल मिर्च लिया है, थोड़ा सा लिया है। धनिया मान के चलेंगे एक छोटे चम्मच और इसके बाद थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर लिया। इसे पीस के बिल्कुल अच्छे से रेडी कर लेंगे। प्याज हमारा बिल्कुल तैयार है। बस यहीं पे हम डालेंगे mutton और mutton को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस पाँच मिनट हम पकाना है, पाँच से दस मिनट तक ही हमें यहाँ पे पकाना है। और इसके बाद हम ऐड कर लेंगे अब मसाले जो हमने पीस के रेडी करे थे ना, बस वही वाले मसाले यहाँ पे ऐड कर लेंगे। यहाँ पे थोड़े से ऐड करेंगे हल्दी और यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप वो डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने नमक डाला एक चम्मच और यहाँ पे मैंने एम डी एच डाला है, Meat Masala, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हमें इसे अच्छे से पका लेना और यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे बटर। बटर से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। Garam masala मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर लिया है और जैसे कि देख रहे हैं आप, भूनते भूनते हमारा जो mutton है बिल्कुल ही अच्छे से पक भी गया है थोड़ा और मसाला जो है वो ऑयल से अलग हो गया है। बस यहाँ पे हम पानी ऐड कर लेना है। पानी मैंने एक ग्लास के लगभग ऐड करा है और बस इसे हमें चार चार से पाँच विसल आने तक इसे पका लेना है, क्योंकि mutton है तो पकाने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता ही है। बस इसे अच्छे से पकाने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं mutton हमारा बिल्कुल तैयार है। धनिया पत्ता के साथ मैंने इसे गार्निश किया, बहुत ही टेस्टी बना था, तो ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं बनेगा और फर्स्ट टाइम में ही परफेक्ट बनेगा। मैंने इसे सर्व किया है रोटी या चावल के साथ, आप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।